Yojana in Hindi YouTube channel पर आपका स्वागत है। पेंशनर्स को 1 जनवरी 2025 से बड़ा फ़ायदा मिलने वाला है, क्योंकि अब पेंशन का जो पैसा है वह निकालना बहुत ही आसान हो जाएगा। और इसके लिए क्या सिस्टम लागू किया जाएगा और किन पेंशनरों को इसमें फ़ायदा होने वाला है, और यह फ़ायदा 1 जनवरी 2025 से पेंशनरों को मिलेगा। सब कुछ जानकारी इस वीडियो के माध्यम से वाले हैं। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और क्या फ़ायदा आपको मिलने वाला है सब कुछ बताते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। देखिए, epfo के पेंशनर्स और प्राइवेट सेक्टर के कर्मचारियों के लिए एक राहत की खबर आई है। ईपीएस के तहत पेंशन पाने वाले सदस्य अब अपनी पेंशन किसी भी बैंक या उसकी शाखा से निकाल सकेंगे। यह सुविधा 1 जनवरी 2025 से लागू होगी। यानी कि जो epfo के पेंशनर्स हैं और प्राइवेट सेक्टर के कर्मचारी हैं या ईपीएस के तहत पेंशन पाने वाले सदस्य हैं, अब वह पेंशन किसी भी बैंक की किसी भी शाखा से निकाल सकेंगे और यह सुविधा 1 जनवरी से लागू होगी। इस नए सिस्टम का फ़ायदा देश भर के 78 लाख से अधिक ईपीएस के पेंशनर्स को मिलेगा। यानी कि जो 78 लाख ईपीएस के पेंशनर्स हैं उन्हें इसका फ़ायदा मिलने वाला है। दरअसल सितंबर में केंद्रीय सरकार ने eps 95 के लिए centralise pension payment system CPPS को मंजूरी दी थी, जिससे पेंशन धारक देश के किसी भी शाखा बैंक की शाखा में अपना पेंशन ले सकेंगे। अक्टूबर में जम्मू, श्रीनगर और करनाल क्षेत्रों में सीपीपीएस के पायलट प्रोजेक्ट के तहत उनचास हज़ार ईपीएस पेंशनर्स को 11 करोड़ रुपए का पेंशन दिया गया था। यह प्रक्रिया जनवरी 2025 से लागू होगी। सीपीपी लागू होने के बाद पेंशनर को अब पेंशन पेमेंट आदेश पीपीओ को ट्रांसफ़र करने की ज़रूरत नहीं होगी। यानी कि पहले अगर आप कहीं दूसरी जगह चले जाते थे तो आपको पीपीओ ट्रांसफ़र करने की आवश्यकता पड़ती थी, लेकिन नए पेंशन सिस्टम से यह आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, चाहे वह किसी भी शहर में जाए, बैंक शाखा बदले। पेंशन धारक अब देश भर में किसी भी बैंक शाखा में अपनी पेंशन ले सकेंगे। पेंशन वितरण प्रणाली विकेंद्रीकृत है, जिसमें epfo के प्रत्येक क्षेत्रीय या नोजल कार्यालय केवल तीन चार बैंकों के साथ समझौता करता है। सीपीपीएस के तहत यह व्यवस्था बदलेगी और पेंशनर्स को बैंक में किसी भी तरह की वेरिफिकेशन प्रक्रिया के बिना पेंशन मिलेगी। यानी कि जो सीपीपीएस लागू होगा उसमें पेंशनर्स को बैंक में किसी तरह का वेरिफिकेशन नहीं करना होगा, उसके बिना ही पेंशन मिलेगी। पेंशन का पेमेंट सीधे उनके खाते में आ जाएगा। सीपीपी प्रणाली क्या है? सीपीपीएस प्रणाली के तहत पेंशन का वितरण पूरे भारत में सुचारू रूप से होगा। पेंशन धारक यदि कहीं भी स्थानांतरित होता है या अपने बैंक शाखा बदलते हैं तो उन्हें अब पीपीओ भेजने की आवश्यकता नहीं होगी। यह विशेष रूप से उन पेंशनरों के लिए राहत की बात होगी जो रिटायरमेंट के बाद अपने गृह नगर लौटते हैं। तो 1 जनवरी 2025 से सीपीपीएस लागू होने जा रहा है और उसके तहत पेंशनर्स को काफ़ी राहत मिलेगी। वह बैंक की किसी भी शाखा से कहीं भी पेंशन ले सकते हैं और इसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा उन पेंशनरों को होगा जो रिटायरमेंट के बाद अपने गृह नगर लौट आते हैं। तो दोस्तों, 1 जनवरी 2025 से 78 लाख पेंशनरों को यह राहत मिलने वाली है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो एक लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करिएगा। चैनल पर नए आए हैं सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।